रतन सूत नमबर दस और ग्यारा रतन सूत यानि कि महामारी का विजय सूत्र या महामच्चू विजय सूत्र या महामच्चू विजय सूत्र या महामच्चूंजे सूत्र या महामच्चूंजे सूत्र या महामारी का मतलब है जहां बहुत ज़्यादा लोग परिशान है या मरने वाले हैं या दुखी है या से परिशान है, बहुत तरह की मार हो सकते हैं, 10 तरह की मार हैं, किसी तरह की दुख हो सकता है, मिर्टू लाश्ट है, मार का जो सबसे आखीरा काम है वो है वेक्ति को मारना, जिसमें वो सफल हो जाता है तो इसका रतन सुत का ये 10 और 11 तो दोनो एक ही हैं इसमें तीन बातें बहुत इंपोर्टेंट हैं, उन तीनों का मैंने वीडियो आपको बनाया है, इससे पहले आप जरूर देख लें, उनके सब्दी यहां आएंगे, इस प्रिकार से है, सहावस दस्थन संपदाय, तयस्थू धम्म जहीता भवान्ती, सक्ताय दिप्थी, वीच छितंचे, सिलब बतंग वाप्ती यद अत्थी किंची सहावस का मतलब होता है, साथ में वस करने वाला, वास करने वाला, रहने वाला, दस्थन संपदाय का मतलब होता है, जिसको दस्थन प्राप्त किया हो, यानि दस्थन प्राप्त किया हो, जिसने धम को देखा हो, धम का दस्थन प्राप्त किया हो, जो सोतापन हो, यानि धम क जिसमें और धम्मा माने होता है प्राकर्तिक नियम या प्राकर्तिक बंधन जहिता माने होता है जहती माने होता है छोड़ा और भवंती माने हैं होते हैं सक्काय दिप्थी का मतलब है जो अपनी काया को the existing body को देखता है जो उसकी body है उसको देख ले उसको बोलते हैं सतकाय द बतंग का मतब है, जो संदेश है, जो धंब के परती जो संदेश है, उसको देखना, उसको जानना, चै माने और है, सीलब बतंग माने हैं, सील के ब्रत, यानि सील परामर्स या सील परामास, सील के नियम जो नहीं माने हैं, यानिके ऐसी जुटी बातें जिनको धारण करने से आप धंब में आगे नहीं वढ़ सकते तो उनको विरत रहना होता है उसको बोलते हैं सिलब बतंग वा माने या पी माने भी यदथी माने यदि है कोई अत्थी माने होता है प्रृत है, किंची माने कोई। इसका मतलथ यह हुआ कि जो साथ में रहता है, जो द स्तन प्राप्ट है, यानि कोई ऐसा व्यक्ति, जो सोतापन है और जो साथ में रहता है। और जिसने धम्म का दर्सन किया हुआ है और सारे के सारे जितने भी बंदन है वो छोड़ चुका है यानि कि वो सत्काय दर्ष्टी में जितने बंदन है वो छोड़ चुका है वीचे किस्चा यानि संदे छोड़ चुका है सत्काय दर्ष्टी छोड़ चुका है और सिलब बतन छोड़ चुका है या कोई अन्यबी अगर उसके कोई व्यादा है तो वो छोड़ चुका है ऐसे व्यक्ति का वास इसमें अगली गाता इस्पिकार है चतु पाये ही चै विप्प मुत्तो चच्चा भिठा नानी ए भब्बो कातुं इदंपी संगे रतनंग पडितंग एतेन सचेन सुवत्ती होतु चतु पाये ही चतु पाये का मतलब है चतु माने चार पाये माने नरक यानि के कष्ट की डिगरिया है चार कष्ट की डिगरिया जो है चै माने और और विप्प मुत्तो माने है जो उनसे मुक्त हो गया है विमुक्त हो गया है चज्जा भिठानानी चज्जा भिठानानी के मतलब है छे उच्च अभी ठानानी यानि छे उच्च जो छे सबसे उच्चे जो इस्थान है किसके है ए भबो कातू ए भबो माने जो नहीं करने चाहिए कातू माने नहीं कभी नहीं करने चाहिए यानि 6 सबसे उंचे वो काम जो कभी नहीं करने चाहिए कौन से हैं माता की हत्या, पिता की हत्या, आरत की हत्या भिक्कू की हत्या या संग में भेद करना और या फिर किसी ऐसे आचारे का, ऐसे विक्ती का ऐसे गुरु की बात मानी जो जूटा है ये चार कारण जो सबसे उंचे पाप कर माने जाते हैं जो इनको नहीं करता जो इनसे विमुक्त है इदंपी संगे रतनंग पनितंग यह भी संग में एक रतन है सबसे स्रेष्ट पनितंग माने होता है सबसे स्रेष्ट रतन संगे माने संग में ये तेन सच्चेन इस सच्चे सुवत्ती होतु इस सच्चे वचन से जो ये महामारी आई है सारे पूरी-पूरे वैशाली के अंदर इस पूरी महामारी का विनास हो सारे प्राणी सुखी हो सारे प्राणी सुध हो जाएं, अच्छे हो जाएं, ये है रतन सूत नंबर 10 और 11, हिंदी में इस प्रकार ये सरल इस प्रकार से है, सोता फन प्राप्त, सोता फल का यानि सोता पती फल जो होता है, उसके जो प्राप्त है, उसके तीन बंदन तूट जाते हैं, कौन कौन से ती जो आत्म सम्मो होता है, यानि कि जो अपने आपको देखके सम्मो हित होता है, वो तूट जाता है, एक जो उसकी वीचे किसा है, यानि संसे है, जो उसके अंदर जितने भी डाउट्स हैं, वो खतम हो जाते हैं, और एक जो उसके करम कांडों का या जूटी बातों का जितना भ पूट जाता है और छे सबसे बड़े पापों को वो कभी नहीं करता यानि जो छे दुनिया में सबसे बड़े पाप हैं उनको वो कभी नहीं करता ये भी संग में सबसे उत्तम रतन हैं सबसे बड़िया बात है इन बात से भी सबका भला हो ये बलकुल किलियर है क्योंकि आपक कि सत्काय धर्ठी क्या होती है यानि जो बैक्ति जो मनुष्य जो भिकू जो भिकुणी सत्काय धर्ठी को छोड़ देता है और वीचे किर्षा को छोड़ देता है सीलब बतं को छोड़ देता है या कोई अन्य कर्मकांड़ उसको छोड़ देता है और जो कभी छे सबसे पाप जो दुनिया में होते हैं उनको कभी नहीं करता उसको जो चार प्रकार के जो नरक हैं वो कभी नहीं छूते उनमें वो कभी नहीं जाता ये बात बहुत उचे दर्जे की बात है ये पूरे धम की बात है इस संग में इसलिए इस बात के इस पॉजिटिव बात से इस अच्छी बात से जितने भी प्राणी है वो सारे सारे अच्छा महसुस करें पॉजिटिव एनरजी महसुस करें और जितने भी नुक्सान कर रहे हैं वो नुक्सान बंद करके सब का फायदा करें ऐसा इसमें बताया गया है धन्यवाद इसमें ठाव गच्छामी धन्म शरनंं गच्छामी धन्म शरनंं गच्छामी संघंशरनं कच्छा मेर बुतंशरनं